सभी आंगन बाडी सेविका सहय का मिनी बहनों का अपने आल इंडिया आंगन बाडी निउस चैनल की आज साम 7 बजे की सच्ची खबरों में स्वागत है भायो बहनों ऐसा होना नहीं चाहिए था लेकिन जो हो गया है उसे कोई बदल नहीं सकता मैं आप सब को बताना चाहूंगा कई दुखस समाचार आलेंडिया के पास आज आएं हैं जिनमें एक एक करके मैं आप सब को जानकारी देने वाला हूँ आप सब बहनों को भी जान करके काफी दुख होगा सोभारानी बहन है हमारी और मेरट जिले से आती हैं यानि उत्तर प्रदेश का ये मामला है मतुरा जिले का जहां पर टीका करण के बाद बच्ची की डित हो गई और 23 लोगों की तबियत भी बिगड़ गई और ये टीका क की सनिवार को डित भी हो गई सुवास्ति विभाग की टीम ने मौके पर पहुँच करके मामले की जाच की है आंगन बाडी केंद पर गुरवार को दो से पांच माह के बच्चों का टीका करण किया गया और उसने भी जो है बेटी चंचल को टीका लगवाया सुकरवार को चं की आकिर इसकी वज़े क्या रही तो जैसा भी होगा आगे पता किया जाएगा कहीं न कहीं इसमें विभाग की विफलता ही सुवास्वाग की की दवा में कहीं न कहीं कुछ गलत हुआ होगा वरना तीस बच्चों में तेज की तबीयत क्यों बिगरती और एक जो अब नहीं रहा वो भी ऐसा नहीं होता एक बच्चा अकेला कोई हो तो समझ में आता है कि चलो कोई न कोई खराबी के किसी अन्ने वज़े से कारण हो सकते लेकिन यहाँ पर जादा तर सब का एक ही दिक्कत हुआ तबियत बिगड़ गई और ऐसा सब हुआ तो कहीं न कई जाच की जरूर की डथ हो गई जाच इसके लिए भी सुरू की गई है अब आप बताएए जो इनारसी जहां पर कोपोशित बच्चों के उपचार के लिए यानि कोपोशित मिटाने के लिए उनको बहतर स्वास्त उपलब्द कराने के लिए जाना जाता है वहाँ पर जाकर के भी बच्ची बेचारी नहीं रही और मामला इस वजए से नहीं है कि बच्ची कमजोर थी बहुत जादा तो यह हुआ यहां पर विभाग की लापरवाही रही वहां पर जो जिम्मेदार थे जिनके उपर जिम्मेदारी सोपी गई थी वो वहां से नदारत रहे यानि वहां मौजूद ही नहीं रहे आईए देखते हैं मामला क्या है मामला है प्रतापगर जले का मेडिकल कॉलेज के महिला अस्पताल इस्थित एनारसी में कोपोसिद बच्ची के दम तोडने की घटना को प्रसासन ने गंभेरता से लिया है CMS ने मामले की जाच सुरू करते हुए सनिवार को करमचारी के बयान भी दर्च किये वैसे तो CMS जाच पूरी हुए बिना कुछ बोलने से बच रही है लेकिन सूत्रों की माने तो जाच सुरू होते ही स्टाप नर्स के ड्यूटी से गायब रहने की बात का पता चल रहा है खुपोसित बच्चों के लिए महिला अस्पताल में चल रहे NRC यानी पोशर पुनरवास केंदर में भरती लिखा गया है चिलबिला की जो है आचल दो लिखा गया दो साल की थी सायद कुसुकरवार सुबह डेथ हो गई इस तरह से चर्चा होने लगी कि डाक्टर वा नर्स NRC वार्डों को वार्ड बॉय के भरोसे छोड़ करके चले गए इसी दोरान बच्ची की डिद हो गई इस मामले की जाच CMS डाक्टर रीना परसाद ने सुरू की और NRC में तैनात श्टाप ने उनका पच्च पूच करके जो है वहाँ पर दर्ज किया है और सुत्रों की माने तो सुक्रवार रात स्टाप नर्स अपनी ड्यूटी करने आया ही नहीं चर्चा तो यहां तक है कि यहां एक दिन का रवया नहीं बलकि रोज का यही हाल है सुक्रवार को आचल की डिद से मामला खुल गया फिलहाल नहीं होती है छोटे लोगों की अपने वहां पर ग्राउंड लेवल पर अगर है तो बड़े लोगों की उसकी निगरानी की उसकी मॉनिटरिंग की उनके नरेचण की तरह की जिम्मेदारिया सोपी जाती है तो बड़े जिम्मेदार आखिर इतनी बड़ी बड़ी जानकारियां जो निभाई नहीं जा रही थी उनको लेकर के भी उनकी भी जवाब देई तैं होगी लेकिन अब देखना यही है मामले पर लीपापोती होती है या फिर इस मामले में जिम्मेदारों पर सक्त कारवाई होती है जिसकी वज़े से यहां पर वो बच्ची नहीं रह ऐसे तरह के दो मामले सामने आये हैं खैर आगे चलते हैं कुछ और भी बाते आप सब को बतानी है कुछ और भी जानकारियां है बात करें हम मंजुला वहन की ये आती है मुझफर नगर से जिनोंने अपने वहां से मुक्रच किस्सा अधिकारी जो सामली जनपत के हैं उन्होंने एक लेटर जारी किया है जनपत विद्याले निरिच्चक को जिलाब बेसित इच्चा अधिकारी को और जिलाग कारिकरम अधिकारी को भी यानि अपने भी विभाग के लिए डीपियो को ये लेटर भेजा गया है 25 अक्टूबर को जिसमें कहा गया है एक नमंबर से जनपत में टीडी वैक्सीन अभियान संचालित किये जाने के संबंद में तो भाईो बैनों ध्यान देना आगन बाडी बैनों एक नमंबर से टीडी वैक्सीन अभियान चलेगा साथी यहाँ पर देखेगा इसमें और क्या लेखा गया कि यहाँ पर उपरोक्त विस्यक दिनांक 25 अक्टूबर 2023 को राज इस्तर से जूम बैठक में प्राप्त दसा नर्देसों के करम में आपको अवगत कराना है कि दिनांक 1 नवंबर से जन्पद में संचालित इस्कूल और आंगनबारी केंद्र में नियमित टीका करण के अंतरगत टीडी वैक्सीन से छूटे हुए पांच वर्स, दस वर्स, सोला वर्स के बच्चों को इस्कूलों और आंगनबारी केंद्रों में सत्र आयोजित करके मुखचकसादिकारी के सभाकच में एक बैठक का आयोजन किया जा रहा है अतह आपसे अनुरोध है कि कारकम के सफल संचालन के लिए उक्त बैठक में सरसमय से उपस्थित होने का कष्ट करें इस तरीके से सामली के मुखचकसादिकारी ने लटर जारी किया मैंने पहले भी वीडियो में दोपहर में भी आप सबको बताया था कि एक से दस नवंबर तक ये भियान चलेगा और आप लोगों को थोड़ा इसमें ध्यान देने की आवस्थिता है साथी सा सुसीला बहन है सीवान से आती है और उन्होंने अपने वहां से के मैटर बेजा था जो की पहले ह हम देखा चुके हैं वही वाला प्रारूप था आगनबाडी जो सेविका सायका बहने बिहार में हैं और उन्हों से स्पस्टी करण मांगे जाएंगे उसी से रिलेटेड था साथी ये देखिएगा एक बहन है कुसुमलता मतुरा से उन्होंने ये लेकर के भेजा है भाया ज जिसकी केंद्रबिंदू आगनबाडी कार करता होती हैं जो सरकार के पास जनसंक्या के आकड़े हमारे पास से ही जाते हैं हर साल में दो बार सर्वे करती हैं अपरेल में और अक्टूबर माह में फिर उनका सारांस निकालते हैं जैसे महिला पुरुस गर्बती धात्री जीर करती हैं और गर्बती से लेकर जब तक उसका बच्चा छे वर्स तक का नहीं होता तब तक उसका पूरा देख भाल करती हैं और संदर्ब सेवाए समाज को देनी होती हैं इन रजिस्टरों में कार करना पड़ता है जैसे गर्बती धात्री पंजिका जीरो से दो माह से साथ म और ये सब बागी यानि सात मा से तीन वर्स के बच्चों की पंजिका, तीन से छे वर्स के बच्चों की पंजिका, उपस्तिती पंजिका, तीन से छे वाली और जनम रत्यू पंजिका, टीका करण पंजिका, पोशाहर पंजिका, धैनिक डैरी पंजिका, बच्चों के वजन की पंजिका घर्बती के वजन की पंजिका मीटिंग वाली पंजिका गोद भराई अनपरासन पी टीम पंजिका और सरवेचर पंजिका सरवेस आरांस पंजिका और सरकार अगर पचास अजार भी दे तो भी कम है इतने काम के लिए ये कड़वा सत्य है और लेकिन हमारी विभाग हमारी सरकार मंत्री लोग आए दिन बयान करते हैं कोई एक गंटा कहता है कोई चार गंटा कहता है लेकिन सच्चाई यही है कि बहने आट गंटे से भी ज़्यादा कारी करती लेकिन उस हिसाब से महिंताना देखा जाए तो कम है लेकिन अपना पल्ला जाड़ने के लिए अधिकारी मंत्री विभाग बस यही एक रोना रोते हैं कि आप चार घंटे काम करती हैं और उस हिसाब से आपको ठीक पैसा मिलता है इस तरह से चीजे चलती है जबकि ना कोई करम जो यहाँ पर अभी नहीं दरसाएगें वो सब भी करती हैं तीन से छे वर्स वाले बच्चों को सिच्छा देना प्री प्रैमरी की चार घंटे उसके लिए अपने सेंटर पर आली जनाना कहीं कुछ तो कहीं कुछ उसमें भी जू है इन्हीं मात्र समितियों में इनको लगा दिया गया वहां से उनकारी चाही सागय जाते। सब का काम सब के जम्मेदारी कंदों पर लेकर के आगे बढ़ रही है और जिसका नतीजा आप सब जान नहें है सरकार इनकी फिर भी नहीं सुन रही प्रतिभा बहन है कान्टु नगर से जिनोंने अपने वहाँ से के कारकम का फोटो बेजा है मुक्मंत्री जी है बाकी सब ही आला दिकारी है सब कोई दिखाई दे रहा है और साथी यही कहना चाहेंगे यह सब अच्छा लगता है लेकिन कारकरताओं के विसे में भी सरकार को सोचना चाहिए चुनाओं से पहले वोट के लिए तो आपने बोल दिया 2017 में कि जो है मांदे सम्मान जनक करेंगे सिवा सर्तों में सुधार करेंगे जिसका अभी भी बहनों को इंतजार है तो सरकार करपिया कुछ अच्छा करें इनके लिए केवल एक ही राज नहीं हर राज का सिच्वेशन एक जैसा है तो मांदे पर पहले विचार हो उसके बाद बागी चीजें की जाएं तो और बहतर होगा क्योंकि काम को देखा जाए उस हिसाब से पैसे बढ़ाए जाएं ये बहुत ही जरूरी है सुधा बहने सिदात नगर से आती है और इनके अलावा भी कुछ बहने थी